नमस्कार फ्रेंड्स, मेरा नाम बबलू वर्मा, paper hacker में आपका स्वागत है। आज जो देखने वाले हैं वो हो जाएगा बीए पार्ट वन का nd semester का History का लेक्चर नंबर फाइव। MCQ question यहाँ पर हम देख रहे हैं, आपको पता है MCQ क्वेश्चन की सीरीज है, आपका जो एग्जाम है हाल ही में MCQ होने वाला है, तो आपके लिए बहुत ही लाभकारी होंगे। अगर आप यहाँ से अच्छी प्रकार से पढ़ लेते हैं जो मैं पढ़ा रहा हूँ, तो फ्रेंड्स आपका एट्टी फाइव प्लस हो जाएगा कन्फर्म, क्योंकि मैं 95 की बात कर रहा हूँ। अगर यहीं से आएगा, वैसे तो यहीं से आएगा क्योंकि सारा कुछ यहीं से उठाने वाला है वो, क्योंकि पूरा आपका सब्जेक्ट ही यही है, ठीक है। तो यहाँ से 95 क्वेश्चन देखने को मिलने वाले हैं। फाइव क्वेश्चन घुमाए तो इधर से घुमा सकता है, इधर उधर से, ठीक है, मगर यहाँ से मैं कह रहा हूँ 95 क्वेश्चन आ सकते हैं, ठीक है। और न-, और 85 की तो गारंटी कर रहा हूँ, 85 तो आप टिक करके आना ही आना है, ठीक है। अगर इसमें आप अच्छे नंबर नहीं ला पाए तो बहुत दिक्कत हो जाएगी फिर आपके लिए, ठीक है। तो आपको अच्छा स्कोर करना है, ठीक है, अच्छा स्कोर करना है इसमें, तो इसीलिए आपको अच्छे प्रकार से पढ़ना है क्लास के लिए, ठीक है। और पीडीएफ चाहिए बाद में, क्लास के बाद में पीडीएफ ले लेना, क्योंकि सीरीज भाई आपको जो जैसे मैं ट्रिक बताते हुए बता रहा हूँ उसी प्रकार से आपको रिवाइज करना पड़ेगा, ठीक है। बाहर से लोगे ट्रिक दोबारा फिर आपको मारने पड़ेंगे तो आपका टाइम खराब हो जाएगा, ठीक है। तो आप सिर्फ पढ़िएगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में रखा है लिंक इसका, साइट का, W W W paper hacker dot in, वहां से आकर डाउनलोड इसकी पीडीएफ कर सकते हो। तो बढ़ते हैं गयासुद्दीन बलबन के बारे में। अब आपको पता है गयासुद्दीन बलबन कौन से वंश से संबंधित है, तो आपको पता है गुलाम वंश, ठीक है। गुलाम वंश की बात करते, थोड़ा सा गुलाम वंश के बारे में हर बार जानकारी लेते हैं जो कि आपको याद हो जाए, ठीक है। तो गुलाम वंश, गुलाम वंश का जो प्रथम शासक हो जाता है वो कौन हो जाता है, ऐबक हो जाता है, कुतुबुद्दीन ऐबक। अंतिम शासक की बात करें तो कौन हो जाता है, कैमूर्स हो जाता है। कैमूर्स किसका बेटा, तो आप कहोगे कैकुबाद का। कैकुबाद किसका बेटा, तो, तो आप कहोगे यही बलबन का बेटा था कैकुबाद, ठीक है, वो हम देखने वाले हैं। तो बात करते हैं गुलाम वंश का प्रथम शासक। और गुलाम वंश कब से कब तक रहा था, ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछ सकता है। तो 1206 से लेकर 6 को उल्टा करेंगे तो क्या हो जाएगा, 1230, सॉरी 1290, 9 हो जाएगा ना, उल्टा करेंगे 6 को तो 1290 तक, ठीक है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और टोटल गुलाम वंश के कितने शासक रहे हैं, तो आप कहोगे ग्यारह, ग्यारह शासक रहे हैं। कितने, 11 शासक रहे हैं गुलाम वंश के, ठीक है भाई। बस इतना बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके लिए याद रखना। बाकी आपने क्लास बाय क्लास पढ़ी देखी होंगी तो बिल्कुल आपको याद हो गया होगा, बहुत डीपली है वैसे तो यहीं से अगर बताना चाहूँ तो, मगर पहले क्लास पढ़ा रखी है तो बाकी पढ़ाने से कोई फायदा नहीं है, उनको पढ़ लेना, ठीक है। तो बढ़ते हैं क्वेश्चनों की ओर। अब गयासुद्दीन बलबन जो है वो किसकी जगह बैठेगा, नसरुद्दीन की जगह बैठेगा, नसरुद्दीन शाह की जगह। क्योंकि नसरुद्दीन कौन था, इसका बेटा था बलबन, सॉरी बेटा नहीं, इसका दामाद हुआ करता था। क्योंकि सबसे पहले नसरुद्दीन, अ, नसरुद्दीन जो था रजिया को हटाकर बैठता है, ठीक है। रजिया के बाद, हाँ रजिया के बारे में, ठीक है, बात करते हैं। ये जो बैठता है, नहीं रजिया के बाद नहीं, रजिया के बाद एक और आता है सुल्तान, रजिया के बाद एक और सुल्तान आता है जिसका नाम होता है बहराम शाह। क्या, बहराम शाह। बहराम शाह के साथ ये षड्यंत्र खेलते हैं बलबन और नसरुद्दीन, षड्यंत्र खेलते हैं उसको हटाने का और उसकी डेथ करवा देते हैं, ठीक है, उसकी डेथ करवा देते हैं। उसके बाद कौन बैठता है? बलबन का दामाद बैठता है नसरुद्दीन। अब नसरुद्दीन और बलबन की मिला भगत थी। नसरुद्दीन थोड़े दिन तक रहता है, एक दो साल तक, उसके बाद कह सकते हैं जब तक रहा नसरुद्दीन रहा। उसके बाद में कौन बैठ जाता है? गयासुद्दीन बलबन बैठ जाता है गद्दी पर। पहले इसका नाम सिर्फ बलबन होता है, अब जब बैठता है तो क्या बन जाता है? आपने देखा है क्या बनेगा? गयासुद्दीन बलबन ये बन जाता है, ठीक है। बात करते हैं क्या बनेगा? गयासुद्दीन बलबन। पहले सिर्फ बलबन था, अब क्या बन गया? गयासुद्दीन बलबन गद्दी पर बैठता है। हंसी मजाक बंद, क्वेश्चन स्टार्ट, ठीक है, बढ़ते हैं। तो बात करते हैं यहां पर, जैसे ही गयासुद्दीन बलबन बैठता है इसको उलूग खां की उपाधि भी दी जाती है। किसके? नसरुद्दीन के द्वारा। इसका जो दामाद था, इसका कौन था? दामाद। इसका जो दामाद होता है वही उपाधि देता है उलूग खां की। किसकी? उलूग खां की उपाधि देता है बलबन के लिए। कौन? नसरुद्दीन, जो टोपी सीकर अपना जीवन यापन करता है, ये भी ध्यान रखना, ठीक है। वही बात करते हैं बलबन की। बलबन का फर्स्ट क्वेश्चन है, इसको धुआं धुआं कर दो सभी लोग। बिल्कुल फर्स्ट क्वेश्चन है, इसका धुआं धुआं करना है, पूरी थ्योरी बढ़ा रखी है आपके लिए मैंने। तो बात करते हैं बलबन ने सर्वाधिक किस पद पर कार्य किया था? बलबन ने सर्वाधिक किस पद पर प्राप्त का, कार्य किया था आपको बताना है। अमीर ए हाजिब के पद पर, अमीर ए शिकार पर, या फिर कह सकते हैं ये है सिपाह शालार पर, या फिर अमीर ए आखूर पर। तो राइट आंसर इसका क्या होगा, फटाफट कमेंट में छाप देना है। बिल्कुल बताइएगा, बता दिया होगा ना? बिल्कुल। तो मैंने बता रखा है बा से बलबन और बा से बा देख लेना हाजिब। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? अमीर ए हाजिब के पद पर, ठीक है। किस पर? अमीर ए हाजिब के पद पर यह कार्य किया था सबसे ज्यादा बार। बात करते हैं बलबन ने, बलबन ने वकीलदार, क्या है, वकीलदार के पद पर कार्य किया। कितने वर्ष तक कार्य किया था या कितने क्षमा तक कार्य किया था, कितने महीना तक कार्य किया था, ये आपको बताना है। बलबन ने वकीलदार के पद पर कार्य किया था कितना? चार माह, छह माह, आठ माह या फिर एक वर्ष। तो बात करते हैं जो वकीलदार के पद पर बलबन ने कार्य किया था वो किया था एक वर्ष। कितने? एक वर्ष उन्होंने कार्य किया था। कैसे याद करें, फटा बा है तो यहां पर फटा सा होगा, ठीक है, फटा वा है तो वहां पर फटा सा होगा। ट्रिक थोड़ी सी हिंट है ये सारी की सारी। बात करते हैं अपने सिंहासन की मर्यादा के लिए बलबन ने किस पद्धति को अपनाया था। बहुत बलबन, बलबन को बलवान याद रखना बस, बलवान बहुत ताकतवर, ठीक है। तो किस आ, अपने सिंहासन पर मर्यादा के लिए बलबन ने किस पद्धति को अपनाया था यह आपको बताना है। आतंक, सिजदा और दे रखा है उदारती, उपयुक्त में से कोई नहीं। सिजदा पाबोस, ये कौन चलाता है? सिजदा और जो पाबोस है ये भी कौन चलाता है? बलबन ही चलाता है। मगर ये कह रहा है मर्यादा के लिए, सिजदा पाबोस चलाता तो बलबन ही है, मगर मर्यादा की बात हो रही है, मर्यादा के लिए बलबन ने किस पद्धति को अपनाया था? तो बहुत ताकतवर था, तो इसने क्या कहा था? आतंक पद्धति को अपनाया था। कौन सी? आतंक पद्धति को अपनाया था अपने सिंहासन की मर्यादा के लिए, ठीक है। मगर बलबन ने सिजदा और पाबोस भी चलाए थे, ये भी आपको याद होने चाहिए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। लोहो रक्त की नीति भी इसी ने अपनाई थी बलबन ने, लोहो रक्त की नीति। बात करते हैं 40 अमीरों के विनाश। 40 जो था चिलाही तुर्कान ए चिल्हेगानी से कहते थे, 40 जो हुआ करते थे 40 गुलाम। बात करते हैं 40, 40 अमीरों का विनाश के लिए बलबन ने किस अमीर को, किस अमीर को अयोध्या के फाटक पर लटका दिया था? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भाई। जब चिल्हगानी अमीर, अरे चिल्हगानी नाम से है, और कुतुब ए चिल्ह, अमीर चिल्हगानी, ठीक है, अमीर चिल्हगानी के नाम से ऐसे कुछ। तो चिल्हगानी अमीर को, चिल्हगानी अमीरों के विनाश के लिए बलबन ने किस अमीर को अयोध्या के फाटक पर लटका दिया था? तो वह कौन था आपको बताना है, शेर खां या फिर अमीन खां, फिर दे रखा है तुम्हारा मलिक हैबत खां या फिर मलिक नौरोज। राइट आंसर क्या होगा? देखो जो शेर खां था, शेर खां जो था वो इसका चचेरा भाई था। किसका चचेरा भाई? बलबन का चचेरा भाई अगर पूछ ले तो कौन हो जाता है? शेर खां था, जिसको जहर देकर क्या करता है, यही बलबन जो था वो जहर देकर इसे मरवा देता है शेर खां के लिए, क्योंकि ये शेर है, शेर को तो सामने मुकाबले कर नहीं सकते, तो भाई क्या करके जहर देके इसे मरवा देता है बलबन अपने चचेरे भाई शेर खां को। तो देखा है 40 अमीरों के विनाश के लिए अयोध्या पर लटका दिया था। तो बात करना आ से अयोध्या और आ से यहाँ पे ढूंढना कौन सा है, तो आप कहोगे आ से अमीन खां। कौन? आ से अमीन खां। राइट आंसर हो जाएगा अमीन खां, ठीक है। चिलह ए गानी जो था, चिलह अमीरों के विनाश के लिए बलबन ने किस अमीर को अयोध्या के फाटक पर लटका दिया था? आ से अयोध्या, आ से आमीन खां को। किसको? आ से अयोध्या और आ से आमीन खां को अयोध्या के फाटक पर लटका दिया था। और यहीं पे चिलहगानी जो थी उसको जो किसने चलाई थी, इल्तुतमिश ने चलाया था चिलहगानी, ठीक है, तुर्कान चिलहमानी ऐसे कुछ है, तुर्कान चिलहगानी, ठीक है, चलाया था, उसको क्या कर देता है बलबन, नष्ट कर देता है यहां से, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। बलबन किस वंश से संबंधित था? बलबन किस वंश से संबंधित था? पहला दे रखा है कुलुब वंश, फिर दे रखा है शमसी वंश, फिर दे रखा है तुम्हारा अफरासिया, अफरासियाब वंश, फिर दे रखा है तुम्हारा कौन सा, यहां देखो इलवारी वंश। तो बात बताइएगा कौन सा बिल्कुल राइट होगा। शमसी वंश का कौन था? शमसी वंश का जो अंतिम शासक का था वो कौन था? नसीरुद्दीन, है ना, कौन था? नसीरुद्दीन।
नसरुद्दीन जो था वो टोपी सीकर अपने जीवन यापन करता था। बलबन का कौन था? दामाद था। अब देखा है बलबन किस वंश से संबंधित था? वो तो हो गया नसरुद्दीन वंश से, मगर जो बलबन जो था वो किसका था? अफरासियाब वंश से संबंधित था। किससे? अफरासियाब वंश से संबंधित था। याद कैसे करें? यहां पर देखो अफरा, बलबन बहुत ताकत बंदे में है, जब अफड़ के खाएगा, कह सकते हैं ना अफर के खाना, भाई बच्चा कहते हैं ना अफर के खाया करो ताकत ज्यादा आएगी, तो वही हो जाएगा कि बलबन और अफरा से याद करना बिल्कुल आपको रहेगा। अफरासियाब वंश से संबंधित कौन था? बलबन। और बात करते हैं शमसी वंश से कौन था? वो था नसरुद्दीन। कौन था? शमसी वंश से हो जाता है, वो जाता है नसरुद्दीन। दोनों के दोनों आपको याद होने चाहिए। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है बंगाल विजय हेतु बलबन अपने किस पुत्र को साथ लेकर आया था? जब बंगाल विजय प्राप्त की थी इसने तो उस समय कह सकते हैं बलबन किस पुत्र को अपने साथ लेकर आया था? पहला दे रखा है क्या? बुरा बुगरा खां, फिर दे रखा है तुम्हारा क्यूमर्स, कैकुबाद या फिर मोहम्मद। तो बात करते हैं यहां पर बलबन। बलबन का बेटा कैकुबाद भी था और बलबन का बेटा बुगरा भी था, और वही बात करते हैं इसका बेटा मोहम्मद भी था और कौन सा था? क्यूमरस भी था। ठीक है, मगर यहां पर क्या दे रखा है? यहां पर दे रखा है कौन सा पुत्र था जो बलबन बंगाल की विजय के बाद भारत लेकर कह सकते हैं वहां पर लेकर, हाँ वही बंगाल विजय हेतु बलबन किस पुत्र को साथ लेकर आया था बताइएगा? भारत लेकर आया था। तो बात करते हैं वो जाता है कौन? बुगरा खां। कौन था? बुगरा खां। कैसे याद करेंगे? बग देखने को मिलेगा और यहां पर बग देखने को मिलेगा। ठीक है, बग, बग से बंगाल, बग से बुगरा। ठीक है, दोनों आपको याद रहेंगे। बंगाल विजय हेतु बलबन अपने किस पुत्र के साथ आ, किस पुत्र को साथ लेकर आया था? तो बा से बगला और बग से बुगरा। ठीक है, Bughra Khan. Right answer option number क्या हो जाएगा? राइट आंसर ऑप्शन नंबर हो जाएगा अपना आ। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखो। नेक्स्ट क्वेश्चन रखा है शेर खां की बलबन ने किस प्रकार हत्या की थी? शेर है सामने तो मुकाबला कर नहीं सकता, तो बताओ शराब पिलाकर, तलवार तलवार मारकर, विष देकर या फिर घोड़े से गिराकर। तो मैंने बताया था क्या देगा? विष देकर मृत्यु करता है। शेर खां इसका कौन होता है? चचेरा भाई होता है। क्या होता है? चचेरा भाई। बलबन का चचेरा भाई कौन होता है? शेर खां होता है। उसको विष देकर, जहर देकर क्या कर देता है? बलबन में इसकी मृत्यु करवा देता है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन रखा है तुम्हारा, बलबन ने अपना उत्तराधिकारी किसे नियुक्त किया था? जो बलबन था उसने अपना उत्तराधिकारी किसे नियुक्त किया था? पहला दे रखा है तुम्हारा कैखूसवर को, कैखूसबर को, फिर दे रखा है तुम्हारा क्यूमरस को, कैकुबाद को, या फिर बहाउद्दीन को। राइट आंसर अपना क्या होगा?
तो मैंने बताया था बलबन के बाद कौन बैठता है? बलबन के बाद कैकुबाद बैठता है। कैकुबाद के बाद कौन बैठता है? कैमूर्स बैठता है। कैमूर जो हुआ करता था कैकुबाद का बेटा था, ठीक है। अंतिम शासक कौन बनेगा? कैमूर्स बनेगा आकर, ठीक है। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा? बलबन ने अपना उत्तराधिकारी किसे नियुक्त किया था? तो उसका बेटा हुआ करता था कौन? Kaiqubad. Right answer option number सा हो जाएगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। मेबो के दमन हेतु बलबन ने कौन से प्रयास किए थे? जो मेबो के दमन मतलब मेबे कह सकते हैं ना, जो कह सकते हैं मेबे, आ, जैसे कहते हैं बादाम वगैरह ये हो जाते हैं, ठीक है, ये हो गए मेवे। तो मेवे के दमन हेतु बलबन ने कौन से प्रयास किए थे ये आपको बताना है, कौन सा बिल्कुल राइट होगा। तो बात करते हैं जंगलों को काटना, बिल्कुल सही भाई, मेवों का दमन करेगा, मेवों को खत्म करेगा तो क्या जंगलों को काटेगा। अफगान सैनिकों की नियुक्ति की, किलों का निर्माण करवाया उन्हें काटकर, तो राइट आंसर क्या होगा? ये सभी, ठीक है, राइट आंसर क्या होगा? ये सभी हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, देखिएगा राइट आंसर क्या होगा बताएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। किस मुगा, किस मंगोल नेता ने, किस मंगोल नेता ने बारह सौ अट्ठावन से लेकर उनसठ ईस्वी के में, ये खिलाफत कहां से आ गया यहां पर भाई? किस मुगल नेता ने बारह सौ अट्ठावन से उनसठ में खिलाफत को नष्ट करते हुए खलीफा की हत्या की थी? तो वह कौन था ये आपको बताना है। खिलाफत को नष्ट करते हुए खलीफा की हत्या किसने की थी ये बताना है। तैमूर खान ने, चंगेज खान ने और हलाकू ने या फिर बाबर ने। खलीफा की हत्या किसने की थी? अच्छा हाँ बताइएगा। तो ट्रिक कैसे बनाएंगे? ये है कौन? खली, खली है ना अपने यहाँ पे देश के, बिल्कुल। ये मान लेते हैं कोई क्या है, खली। और खली के आपको पता है बाल कैसे हैं, बड़े बड़े हैं ना। खली के बाल कैसे हैं भाई? खली के जो बाल हैं वो हैं बड़े बड़े। अब जब खली के बाल बड़े बड़े हैं तो किसके बाल बड़े होंगे? तो आप कहोगे भाई बाबा के बाल बड़े होंगे, तो ध्यान रखना बाबर, ठीक है, क्या बाबर। तो किस मुगल नेता ने बारह सौ अट्ठावन उनसठ में उनसठ उनसठ ईस्वी में खिलाफत को नष्ट करते हुए खलीफा की हत्या की थी? तो वह हो जाता है बाबर ने इसकी हत्या की थी। खलीफा की हत्या किसने की थी? बाबर ने। खली के बड़े बड़े बाल तो बाबर, ठीक है, बिल्कुल याद रहेगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है, फरवरी 1280 ईस्वी में बलबन ने किस पुत्र की, किस पुत्र की मृत्यु मंगोल आक्रमण के दौरान हो गई थी? यह आपको बताना है किस पुत्र की मृत्यु हुई थी मंगोल आक्रमण के दौरान। जब मंगोल आक्रमण हुआ था उस समय उसकी क्या हो जाती है, मृत्यु हो जाती है, बताइएगा। अच्छा क्वेश्चन है बहुत।
बताइएगा राइट आंसर क्या होगा? हम्म, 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 हम्म। बलबन। फरवरी उन्नीस सौ, सॉरी, फरवरी 1280 ईस्वी में बलबन के किस पुत्र की मृत्यु मंगोल आक्रमण के दौरान हो गई थी? तो इसका जो राइट आंसर होगा वो कौन सा हो जाएगा? मंगोल आक्रमण के दौरान। मंगोल आक्रमण के दौरान लेकर किसे आया था? तो बोझा वो तो हो जाता है बघेल खां को, है ना, बघेल खां को। मंगोल नहीं, वो बंगाल वाला था। किसका था? बंगाल वाला था, ठीक है। जब बंगाल के आक्रमण हुआ था, जब जीता था, तब लेके आया था तुम्हारा बघेल खां को, ठीक है। मगर यहाँ दे रखा है मंगोल का आक्रमण जब दौरान हुआ था तो कौन से पुत्र की मृत्यु हुई थी? तो वो हो जाती है किसकी? मोहम्मद खां की। किसकी? मोहम्मद खां की। मां से मंगोल और मां से मोहम्मद, ठीक है, मां से मंगोल और मां से मोहम्मद। तो फरवरी 1280 में बलबन के किस पुत्र की मृत्यु मंगोल आक्रमण के दौरान हो गई थी? तो वह हो जाती है किसकी? मोहम्मद खां की मृत्यु, ठीक है। मोहम्मद खां की मृत्यु क्या होती है? मंगोल आक्रमण के दौरान हो जाती है। दोनों बिल्कुल हिंट मिलेगा आपके लिए दोनों में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यहां दे रखा है, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखो, दे रखा है राजत्व सिद्धांत की व्यवस्था किस सुल्तान ने आरंभ की थी? जो राजत्व सिद्धांत की व्यवस्था किस सुल्तान ने आरंभ की थी आपको बताना है। बलबन ने, इल्तुतमिश ने, एकब ने, ऐबक ने या फिर रजिया ने। तो राजत्व सिद्धांत की बात कर रहा है, किसके? राजत्व सिद्धांत की व्यवस्था किस सुल्तान ने आरंभ की थी? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है ये, बताइएगा राइट आंसर क्या होगा। अरे जब बलबन को पढ़ रहे हैं तो बलबन तो राइट आंसर होगा ही, है ना। तो राजत्व सिद्धांत की व्यवस्था किस सुल्तान ने आरंभ की थी? तो अब कह सकते हैं मैंने ट्रिक बताई थी, बलबन बहुत बलवान है। जब बलवान है तो राजत्व सिद्धांत कौन चलाएगा? बलबन ही चलाएगा, ठीक है। बाकी तो सब गधे हैं। जब ये बलवान है तो बाकी सब गधे चलाएगा कौन? राजत्व सिद्धांत बलबन नहीं चलाएगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। बस थोड़े थोड़े हिंट मिलते रहेंगे, एग्जाम में एक एक क्वेश्चन सही होता रहेगा। बात करते हैं सुल्तान पृथ्वी पर ईश्वर। सुल्तान पृथ्वी पर ईश्वर का प्रतिनिधित्व है और उस और उसका स्थान केवल पैगंबर के बाद है। ये किसने कहा था ये आपको बताना है। अपने आप को बलवान समझ रहा है, देखो क्या कह रहा है, सुल्तान पृथ्वी पर ईश्वर का प्रतिनिधि है, ईश्वर ने भेजा है सुल्तान के लिए और उसका स्थान केवल पैगंबर के बाद है। किसका कथन है? तो भैया ये बलबन का कथन है, अपने आप को बहुत ही बलवान ये मान रहा है, ठीक है। तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? आ। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, बलबन ने इक्ताओं में किसी आ, किसकी नियुक्ति की थी ये आपको देना है, ठीक है। किसकी होना चाहिए यहां पर।
बलबन ने इकताओं में किसकी नियुक्ति की थी आपको बताना है। जो इकता प्रथा इकताओं में, सॉरी इकताओं दे रखा है, इकता प्रथा तो इल्तुतमिश ने चलाई थी, ठीक है। तो बलबन ने इकताओं में किसकी नियुक्ति की थी ये आपको बताना है। पहले रखा है ख्वाजा या साहिबे दीवान, वरीद, दीवान अर्ज, या फिर दे रखा है आगे राबत ए अर्ज। कौन सा राइट होगा? बलबन ने इकताओं की नियुक्ति की थी, बताएगा राइट आंसर क्या होगा? बलबन ने इकताओं के इकताओं में किसकी नियुक्ति की थी? तो वह की थी ख्वाजा ए साहिब दुमान। ख्वाजा कह सकते हैं या साहिब दीवान भी इसे कह सकते हैं, इसकी नियुक्ति की थी, ठीक है, इकताओं में। तो इसे कैसे भी याद कर लेना आप, इसकी ट्रिक मैंने बनाई नहीं है। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, अच्छा क्वेश्चन है वैसे, ट्रिक से याद कर लेना, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, ये तो हो गया। यहां देखिएगा, इनमें से किसने सर्वप्रथम सैन्य विभाग दीवान ए अर्ज का गठन किया था? दीवान ए अर्ज का गठन किसने किया था आपको बताना है। पहला दे रखा है आराम शाह ने, इल्तुतमिश ने, रजिया ने, या फिर बलबन ने। बताएगा। दीवान ए अर्ज, अर्ज किया है मुलायदा फरमाइए, है ना, वही बात हो गई। तो यहां पर अर्ज किया है मुलायदा फरमाइए, तो बात करते हैं तो कहां से निकलेगा भाई? जब शेर कहोगे तो कहां से निकलेगा? लबों से निकलेगा शेर। किससे? लबों से शेर निकलेगा। तो बिल्कुल आपको याद रहेगा कौन सा, बलबन। तो दीवान ए अर्ज का गठन किसने किया था? तो वो हो जाता है बलबन ने, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यहां देखा है बलबन ने दीवान अर्ज का पहला प्रमुख किसे नियुक्त किया था, ये आपको बताना है। बलबन ने दीवान अर्ज का पहला प्रमुख किसे नियुक्त किया था, ये आपको बताना है। पहला दे रखा है अली मर्दाना को, दूसरा दे रखा है इमादुल मुक्त इदादुल मुक्त राबत को, फिर यहाँ पर मसूद शाह को, फिर हो जाता है आराम शाह को। राइट आंसर क्या होगा? आराम शाह का तो बद बहुत पहले हो चुका है, इल्तुतमिश कर चुका है, तो यहां पर कौन सा हो जाएगा? अब अर्ज किया है मुलायदा फरमाइए, वही बात यहाँ पर भी होगी, ठीक है। जब अर्ज किया है मुलायदा फरमाइए, बहुत ही अच्छा शेर कहा होगा, है ना, लबों से लग गया होगा। तो बात करते हैं वो क्या हो जाएगा, अली मर्दाना। राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर आ हो जाएगा, ठीक है। बिल्कुल इजी ट्रिक थी और हमें याद भी हो गई दोनों की दोनों। यहां देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। दे रखा है बलबन ने चालीसा दल के किस सदस्य को अयोध्या के फाटक पर लटका दिया था। फिर क्वेश्चन, इल्तुतमिश ने जो चालीसा चिल्ला है, तुर्कान चिल्हेगानी स्टार्ट की थी चालीसा जो अमीर उसमें शामिल किए गए थे, वो यहाँ कौन खत्म कर रहा है? बलबन खत्म कर रहा है। अयोध्या के फाटक पर एक को लटका रहा है, ठीक है। अयोध्या के फाटक पर उन चालीसों में से एक को लटका रहा है। और यहाँ पर जो तुर्कान चिल्हेगानी जो थी मोहम्मद सॉरी इल्तुतमिश ने बनवाई थी, उसको खत्म कर देगा। वह लटकाया कैसे था? तो मैंने बताया था अयोध्या से आ याद रखना और आ से अमीन याद रखना, आ से अमीन याद रखना। तो अयोध्या के फाटक पर लटका दिया था किसने? अमीन खां को लटका दिया था। आगे बढ़ते हैं, बलबन ने अपने किस चचेरे भाई को जहर देकर मरवा दिया था? तो ये क्वेश्चन बहुत बार हमने रिपीट कर दिया। किसको? शेर को नहीं मार सकते, शेर को जहर ही दे सकते हो, है ना। तो बात करते हैं, बलबन ने अपने किस चचेरे भाई को जहर देकर मरवा दिया था? तो वो हो जाता है शेर खां को, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, बलबन के किस मुगल सरदार ने, बलबन के किस मुगल, किस सॉरी बलबन के किस गुलाम सरदार ने पहला विद्रोह किया? बलबन के किस गुलाम सरदार ने पहला विद्रोह किया? तो बताना है कौन सा। इसको तो इसने मरवा ही दिया जहर खा के, इसकी कोई बात ही नहीं है, ठीक है। अमीन खां नहीं, अमीन खां तो वैसे ही मरवा दिए, है ना, तख्त पे लटका के चालीस साल के थे, तो ये तो होंगे नहीं। अब उन दो में से बच जाते हैं, दो में से देखो कौन सा राइट होगा। पहला दे रखा है तुगरील, दूसरा दे रखा है हैबत खां। राइट आंसर क्या होगा? बलबन के किस गुलाम सरदार ने पहला विद्रोह किया था? बताएगा राइट आंसर क्या होगा? तो इन दो ही तो बचे हैं, दो में से एक हो जाएगा, है ना। राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? तुगरिल हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा? तुगरिल हो जाएगा। कह सकते हैं लड़ाई की थी इसने, ठीक है। इसको याद करेंगे कैसे? तो पहले घोड़े वगैरह हुआ करते थे, तो तुक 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 चलते थे, ठीक है। तो इस प्रकार से याद कर लेना कि तुगरिल। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यहां देखा है सर्वप्रथम सिख, सर्वप्रथम सिख का विकास किस सुल्तान ने किया था? सिख, सिख का विकास सर्वप्रथम किस सुल्तान ने किया था? इल्तुतमिश ने, रजिया ने, मसूद शाह ने या फिर बलबन ने? सिख, सर्वप्रथम सिख का विकास किस सुल्तान ने किया था? इसे कैसे याद करोगे भाई? सिख इतना तो पता ही है तुम्हें कि बलबन ने किया था, बलबन पढ़ रहे हैं तो ठीक है। सर्वप्रथम सिख का विकास किस सुल्तान ने किया था? सिख, आ, ऐसा याद करो, ऐसे याद करो। यहां पर याद करेंगे शक, क्या है? शक। किसी पे शक हो रहा है भाई, शक हो रहा है, हाँ, किस पे शक है भाई? तो आप कहोगे इतना बलवान कौन हो सकता है कि चोरी कर ले, है ना, इतना बलवान कौन हो सकता है चोरी कर ले, तो शक किस पे होगा? बलबन पे होगा। वही बलवान है, वही क्या करेगा? चोरी करेगा, ठीक है। तो इस प्रकार से इसे याद कर सकते हैं कि सर्वप्रथम सिख का विकास किस सुल्तान ने किया था? तो बलबन ने किया था। सिख से निकाल लेना यहां से शक, ठीक है, सिख से कोई बन नहीं रहा तो शक बन जाएगा यहां से। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
यहां दे रखा है निम्न में किस सुल्तान ने अपने पुत्र और पुत्रों को नाम, पुत्रों का नाम ईरानी परंपरा पर रखा था? किस सुल्तान ने अपने पुत्र और पुत्रों का नाम ईरानी परंपरा पर रखा था? तो ये तो हो जाएगा अपना बलबन ने। किसने? बलबन ने रखा था, ठीक है, बलबन ने रखा था। ये इतना बलवान था कि बारिश बरसाता था जब उसके पुत्र पैदा हुआ करता था। इस प्रकार से कह सकते हैं ना कि बलबन इतना बलवान था कि जब उसके पुत्र वगैरह पैदा हुआ करते थे तो ईरान, ईरानी, ईरानी, रान, रान से क्या हो जाएगा? बारिश, रैन माने क्या होती? बारिश, ठीक है। तो ईरान से ईरानी परंपरा पर रखता था, बारिश होती थी, कौन करवाता था? बलबन। तो इस प्रकार से ट्रिक बन जाएगी और हमें याद भी हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से किस सुल्तान को विदेशों में मुस्लिम सभ्यता के संरक्षक के रूप में जाना जाता है? तो वह कौन था, ये आपको बताना है। तो आपको पता है अपने आप को भगवान कहता था, अपने आप को भगवान कहता था कौन? बलबन। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, बलबन का वास्तविक नाम क्या था? पहले दे रखिए जूना खां, ये उपाधि दी थी नसरुद्दीन ने इसके दामाद ने, तो ये तो होगा नहीं, है ना, पहला इसलिए दे रखा है। पहला दे रखा है बहारुद्दीन, बहाउद्दीन, फिर दे रखा है बहारुद्दीन, फिर दे रखा है तुम्हारा निजामुद्दीन। राइट आंसर क्या होगा? बलबन का वास्तविक नाम क्या था? बहारुद्दीन नहीं यार, अटपटा नाम है, ठीक है, बहाउद्दीन, बिल्कुल सही। क्या? बहाउद्दीन। बलबन का जो वास्तविक नाम हुआ करता था वो क्या हुआ करता था? बहाउद्दीन हुआ करता था। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है बारह सौ अट्ठावन ईस्वी में किस मुगल नेता ने खिलाफत को नष्ट करते हुए खलीफा की हत्या कर दी थी? तो वही रिपीट क्वेश्चन है, बताओ राइट आंसर क्या होगा? खलीफा की मृत्यु कौन करेगा? पहले कौन सा था, रुकिएगा, एक और भी तो खलीफा की मृत्यु की गई थी। हम्म, रुकिएगा, बारह सौ अट्ठावन ईस्वी में किस मुगल नेता ने खलीफा को नष्ट करने हुए खलीफा की हत्या कर दी थी? तो वो हो जाएगा इनमें से कोई नहीं, तो ठीक है, इनमें से कोई नहीं। वैसे और भी थे, एक और भी था जिसका नाम था हलाकू। कौन? हलाकू था, बाबर था, ठीक है, इन्होंने की थी। तो वैसे हम नहीं लगा भी सकते हैं, मगर इसकी ओर जाए तो यार ऑप्शन नंबर ए ही वैसे सही होना चाहिए। रुकिएगा, ऑप्शन नंबर इसका ए ही होगा, क्योंकि बाबर भी होगा, ठीक है, और हलाकू भी होगा, दोनों होंगे यहाँ पर, वो नहीं होगा इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर ऑप्शन नंबर आ होगा, ठीक है। राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर आ होगा। भाई तो कह रहा हूँ हलाकू भी है, बाबर भी है, तो दोनों थे यहाँ पर। बारह सौ पिचासी ईस्वी में किस मुगल नेता ने खलीफा को नष्ट करते हुए खलीफा को हत्या की थी? तो हलाकू। अब यहाँ पर दो ट्रिक बनाओ, वही ट्रिक बन जाएगी एक ही। तो बात करते हैं खलीफा, खलीफा से करेंगे खली, ये हमने क्या बनाया था? खली बनाया था, है ना, पहले भी खली बनाया था, तो हमने खली बना दिया। खली के क्या थे? बड़े बड़े बाल थे, तो खली के हमने क्या कर दिए? बड़े बड़े बाल कर दिए, ठीक है। एक तो बाबर तो हमारा निकल के आ गया, और देखो हलाकू क्या है, बाल बड़े बड़े होंगे तो हिलाएगा ना, हिलाएगा इस प्रकार से, तो बिल्कुल। तो बात यहाँ पर बाबर और हलाकू दोनों याद रहेंगे, ठीक है, बाबर और हलाकू दोनों आपको याद रहने वाले हैं। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है तुम्हारा, कैकुबाद के पिता कौन थे? तो बहुत बार दे रखा है कैकुबाद के पिता कौन थे, हजार बार पढ़ा दिया अब तक, कौन थे? बलबन थे, ठीक है। कैकुबाद किसके पिता, पिता कौन थे? बलबन। और एक कैमूर्स होगा, कौन? कैमूर्स। कैमूर्स के पिता कौन थे? कैकुबाद, ठीक है। ये सीरीज है, ध्यान रखना। बलबन का बेटा कौन था? कैकुबाद। कैकुबाद का बेटा कौन था? कैमूर्स। आगे देखिएगा, नेक्स्ट दे रखा है कैकुबाद के पिता थे कौन? बलबन। बलबन किस जाति से संबंधित था? पहला दे रखा है चगताई, इलवरी, मामलूक या फिर संसबनी। राइट आंसर क्या होगा बताएगा? राइट आंसर क्या होगा? बिल्कुल देखिएगा, बलबन में छुपा हुआ क्या है? लब। कहीं लब दिखा और कहीं आपके लिए? बिल्कुल दिखा भाई। यहां देखिएगा इलवरी में देखने को मिल गया क्या? लब, है ना। इलवरी में क्या देखने को मिल गया? लब। तो बलबन का, बलबन किस जाति से संबंधित था? तो इलवरी से संबंधित था। किससे? इलवरी संबंधित था। आगे बढ़ते हैं, यह दे रखा है अफरासियाब वंश। क्या है? अफरासियाब वंश का वर्णन किस ग्रंथ में है? अफरासियाब वंश का वर्णन किस वंश में है? शहनामा किसकी है? जो शाहनामा है, यह जो बुक है वो किसकी है? शाहनामा जो है वो किसकी है? फिरदौसी की है। किसकी है? फिरदौसी की हो जाती है शहनामा, ठीक है। वही बात करते हैं जो है तुम्हारी किताबुल हिंद, ये हो जाती है अलबरूनी की। किसकी? अलबरूनी, जो मोहम्मद गजनवी के शासनकाल में था, ठीक है। वही बात करते हैं, ये दे रखा है तुम्हारा तबकाते नासरी, ये किसकी थी? तबकाते नासरी, जो हंसता था नासिर है फिर भी चल रहा है, लोग हंस रहे हैं, किसकी थी? हसन निजामी की। किसकी थी?
हसन निजामी की। आपको पता है ना, मैंने बताई थी ट्रिक। तो बात करते हैं तबकाते नासरी किसकी है? हसन निजामी की। बात करते हैं किताबुल हिंद किसकी है? अलबरूनी की। शाहनामा किसकी है? फिरदौसी की। तो दे रखा है जो अफरासियाब वंश का वर्णन किस ग्रंथ में मिलता है? तो शाहनामा उस समय थे नहीं, ना ही किताबुल हिंद था, अलबरूनी था। तो राइट आंसर क्या होगा? अभी हम पढ़ रहे हैं ना, Hasan Nizami, right answer option number बा हो जाएगा। तो अफरासियास, अफरासियाब वंश का वर्णन किस ग्रंथ में मिलता है? तो अब का तबकाते नासरी में देखने को मिलता है, ठीक है, जो हसन निजामी की हो जाती है। आगे दे रखा है बलबन के, बलबन के बलबनी वंश का अंतिम शासक कौन था? बलबन के बलबनी वंश का अंतिम शासक कौन था, ये आपको बताना है। बलबन के बलबनी वंश का अंतिम शासक कौन था? ध्यान रखना, जो बलबन ने बलबनी वंश जो था बलबन का, उसका अंतिम शासक जो हो जाता है उसका लास्ट हो जाता है कैकुबाद का बेटा कौन? कैमूर्स। इसी से ही हमारा गुलाम वंश क्या हो जाएगा? समाप्त हो जाएगा। इसी से ही हमारा गुलाम वंश क्या हो जाएगा? समाप्त हो जाएगा। किस सुल्तान ने राजा की, राजा को धरती पर ईश्वर का प्रतिनिधित्व निवायते खुदाई बताया है? बताया किसने बताया? किस सुल्तान ने राजा को धरती पर ईश्वर का प्रतिनिधि मतलब निवायते खुदाई बताया है? ये अपने आप को कौन कहता था? बलबन कहता था कि मैं बहुत बलवान हूं, भगवान के इतने, है ना, अल्लाह के इतनी बलवान हूं, ठीक है। तो ये कौन कहता था? बलबन कहता था। तो इसी प्रकार से हमारा जो हो जाता है कैमूर्स हो गए लास्ट, कैमूर्स हो गए कौन? अंतिम हो गए, है ना। कैमूर्स कौन हो गए? अंतिम हो गए मुगल वंश के। और यहाँ पर मुगल वंश हमारा समाप्त हो गया। कब मुगल वंश स्टार्ट कब हुआ था? कह सकते हैं दिल्ली सल्तनत 1206 से लेकर मुगल वंश की नींव पड़ी थी, अरे है ना। और मुगल वंश खत्म कब हो गया? उसको उल्टा कर दो 1290 में। 1290 में ये कैको जो कैमूर्स होते हैं वह क्या हो जाते हैं, यहाँ पर मृत्यु हो जाती है कह सकते हैं, ठीक है। और अब क्या होता है, गुलाम वंश के बाद क्या आएगा? खिलजी वंश आएगा। तो फ्रेंड्स कल से हम क्या देखेंगे, खिलजी वंश को देखने वाले हैं बहुत अच्छी प्रकार से। आज हमने गुलाम वंश सब कुछ पूरा के पूरा गुलाम वंश खत्म कर दिया, और जो पहले आए थे, ठीक है, उनको भी हमने ख़त्म कर दिया। कौन कौन हमने देख लिए, अगर आपने नहीं देखी सारी की सारी वीडियो देख लेना, पांचवी वीडियो है ये, ठीक है। और तुर्कों का जो उदय था वो हमने ख़त्म किया था, कुतुबुद्दीन ऐबक ख़त्म किया, इल्तुतमिश हमने ख़त्म किया, रजिया सुल्तान हमने ख़त्म किया, और हमने बलबन भी यहाँ पर ख़त्म कर दिया, ठीक है। तो फ्रेंड्स आप समझ सकते हो कि यहाँ पर हमारा गुलाम वंश जो था वो समाप्त हो चुका है।
1230 आ चुकी है, 1290 आ चुकी है और अब हमारा खिलजी वंश स्टार्ट होगा और खिलजी वंश की ओर हम कल बढ़ेंगे, बहुत अच्छी प्रकार से डिस्कस करेंगे। गुलाम वंश को तब तक पढ़ते ही रहना, ठीक है, और वीडियो को रिस्पांस देना अच्छी प्रकार से, वीडियो को शेयर करना एक बार, ठीक है, लाइक करना जो कि और भी लोगों को इसका बेनिफिट हो सके, ठीक है। लाइक शेयर सब्सक्राइब ठोको दबाकर और पीडीएफ डाउनलोड करना है तो W W W paperhacker dot in यहाँ पर दिख रहा है आपके लिए। आप डी फार्मा की तैयारी करते हो, बी फार्मा की तैयारी करते हो, चाहे आप किसी की भी तैयारी करते हो, तो आपको नोट्स बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिलते हैं, ऐप्स फ्री ऑफ कॉस्ट मिलते हैं और लेटेस्ट आपको बुक यहाँ पर मिल जाती है अच्छी प्रकार से, ठीक है। तो फ्रेंड लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर ठोकना है। तो फ्रेंड जय हिंद, जय भारत।